नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों आप सभी की सेवा में नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, नशेड़ियों के लिए वरदान है ये पांच चीज़ें, हाथों हाथ छुड़ाती है नशे की लत। किचन की चीज़ें, नशे की लत वाकई बहुत ख़राब होती है। ये एक ऐसी आदत है जो सीधे तौर पर हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है, साथ ही हमें सामाजिक भी साथ ही ये हमें असामाजिक भी बनाती जाती है। जिन लोगों को नशा करने की आदत होती है वो इसके इतने आदी हो जाते हैं कि उन्हें लगता है अब इससे कभी भी छुटकारा नहीं मिलेगा। अगर आप भी ऐसा ही सोचते हैं तो ये आपकी गलतफहमी है। आज हम आपको किचन में मौजूद कुछ ऐसी चीज़ें बता रहे हैं जिनसे आप नशे की लत से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों पानी है उपयोगी। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप। पानी सिर्फ हमारी प्यास ही नहीं बुझाता है, बल्कि यह और भी कई मायनों में फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को नशा करने की आदत होती है, ख़ास तौर से स्मोकिंग की, उन्हें इससे छुटकारा पाने के लिए खूब सारा पानी पीना चाहिए। इससे आपका पेट भरा रहता है और आपको स्मोकिंग करने की इच्छा महसूस नहीं होती है। औषधि से कम नहीं है हल्दी। भारत में हल्दी को एक औषधि के रूप में माना जाता है। यह हमें कई तरह के स्वास्थ्य लाभ देती है। भारतीय मसालों में हल्दी सबसे उपयोगी और महत्वपूर्ण है। जो लोग नशा करते हैं, अगर वो हल्दी का अधिक प्रयोग करेंगे तो उनकी आदत छूट जाएगी। दालचीनी है कारगर। हर घर की रसोई में दालचीनी आसानी से मिल जाती है। सेहत को भी दालचीनी के अनेक फायदे मिलते हैं। दालचीनी को गहरी सांस लेकर सूंघें, इससे आपको धूम्रपान के फ्लेवर का एहसास होगा। इसके साथ ही आप दालचीनी को चबाकर भी सेवन कर सकते हैं। दोस्तों रामबाण उपाय है अदरक। रोजाना एक अदरक का टुकड़ा लें और उसे धीरे धीरे चबाते रहें। कुछ ही दिनों तक ऐसा करने से आपको खुद नशे से घिन आने लगेगी। इसके अलावा अदरक के पेस्ट में आप एक चम्मच चीनी मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं। इसके बाद तुरंत इसका सेवन करने से ये नुस्खा नशा करने की आपकी इच्छा शक्ति को ख़त्म करने में मदद करता है। दूध का सेवन करें। हड्डियां और दांत मजबूत करने के साथ ही दूध नशे की आदत को भी छुड़ाता है। नियमित दूध का सेवन करने से नशा करने का मन नहीं करता है दोस्तों। इसके अलावा दूध की जगह आप अन्य डेयरी उत्पादों जैसे योगर्ट, चीज़ और क्रीम का सेवन भी कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा नुस्खा दोस्तों, जिसके सहारे आप अपनी आदतों को सुधार सकते हैं, नशे की लत को छोड़ सकते हैं। दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।